आज मैं आप लोगों को खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल के बारे में चित्र सहित समझाऊंगा। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। पहले खाद्य श्रृंखला के बारे में जान लेते हैं।
तो भोजन या ऊर्जा संबंधी आवश्यकताओं के आधार पर पारितंत्र में विभिन्न जातियों के बीच संबंध को खाद्य श्रृंखला कहते हैं, अथवा इसे ही आहार श्रृंखला भी कहा जाता है। यानी खाद्य श्रृंखला को आहार श्रृंखला के नाम से भी पूछा जा सकता है, अथवा अंग्रेजी में कहें तो Food Chain कहते हैं। इस परिभाषा को अच्छे से समझ लेते हैं। तो पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि पारितंत्र अथवा पारिस्थितिक तंत्र अथवा ecosystem में अलग-अलग प्रकार के जो जंतु होते हैं वे अलग-अलग तरह से पोषण करने के लिए एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं, आपस में एक दूसरे पर आश्रित होते हैं। और भोजन से जुड़ी सभी ज़रूरतों के आधार पर जो पारितंत्र होता है, जो ecosystem होता है, इसमें जीवों के बीच में आपसी संबंध को ही खाद्य श्रृंखला कहा जाता है। तो कहें तो किसी पारिस्थितिक तंत्र में खाद्य श्रृंखला के विभिन्न प्रकार के जीवधारी जो होते हैं वे भोज्य और भक्षक के रूप में जुड़े होते हैं और इनमें खाद्य ऊर्जा का प्रवाह एक ही दिशा में होता है। यानी भोज्य और भक्षक के रूप में जुड़े होते हैं और जो खाद्य ऊर्जा का प्रवाह होता है वो एक ही दिशा में रहता है। कुल मिलाकर कहा जाए तो पारितंत्र में उत्पादक और उपभोक्ता के बीच पोषण के लिए एक निश्चित संबंध होता है। जो उत्पादक हैं हरे पौधे और जो उपभोक्ता हैं उनको खाते हैं, तो उनके बीच में पोषण के लिए एक निश्चित संबंध होता है। इस प्रकार के संबंध को खाद्य श्रृंखला कहा जाता है अथवा Food Chain कहते हैं। तो आहार श्रृंखला अथवा खाद्य श्रृंखला का एक उदाहरण यहाँ पर समझ लेते हैं। चित्र को देखिए, इसमें देखिए हरे पौधे हैं और हरे पौधे होते हैं उत्पादक, या इन्हें प्रथम पोषी स्तर भी कहा जा सकता है। तो हरे पौधों को इस टिड्डे ने खाया, जो टिड्डा है ये टिड्डा हरे पौधों को खाता है। तो हरे पौधों को जो खाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? शाकाहारी कहा जाता है। हरे पौधों को खाने वाले शाकाहारी कहलाते हैं। तो टिड्डा हुआ शाकाहारी, या इसे दूसरा पोषी स्तर भी आप मान सकते हैं। जो टिड्डा है शाकाहारी है तो इसे दूसरा पोषी स्तर भी कह सकते हैं। फिर अब जो टिड्डा है इसको खाया मेढक ने, टिड्डे को खाया मेढक ने, तो मेढक हुआ मांसाहारी, क्योंकि इसने जंतु को खाया, तो टिड्डे को खाया इसलिए मांसाहारी हो गया। और ये पोषी स्तर कौन सा हुआ? तृतीय पोषी स्तर हुआ। अब आगे देखिए, जो मेढक है इसको खाया सांप ने, मेढक को खाया सांप ने, तो ये चौथा पोषी स्तर हो जाएगा। और ऐसे ही सांप को खाएगा बाज, तो बाज उच्च मांसाहारी हो जाएगा और पांचवा पोषी स्तर हो जाएगा। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो इस उदाहरण में हरे पौधे उत्पादक हैं जो सूर्य के प्रकाश से अपना भोजन बनाते हैं, और फिर टिड्डा हरे पौधों को खाता है तो वो उपभोक्ता हुआ, और कैसा उपभोक्ता है? तो प्राथमिक उपभोक्ता हुआ, या इसी को दूसरा पोषी स्तर भी कहा जा सकता है। फिर शाकाहारी टिड्डा को मेढक ने खाया तो मेढक हुआ मांसाहारी या द्वितीय श्रेणी का उपभोक्ता हुआ। और फिर मेढक को सांप ने खाया तो सांप भी मांसाहारी है, लेकिन ये तृतीय श्रेणी का उपभोक्ता हुआ। और फिर सांप को बाज ने खाया तो बाज भी मांसाहारी है और ये कैसा उपभोक्ता है? तो चतुर्थ श्रेणी का उपभोक्ता हुआ। तृतीय श्रेणी का उपभोक्ता सांप हुआ, चतुर्थ श्रेणी का उपभोक्ता कौन हुआ? बाज हुआ। तो बाज हुआ उच्च मांसाहारी, क्योंकि ये सबको खा रहा है। इस प्रकार से उत्पादक और उपभोक्ता के बीच में संबंध होता है। और इसी तरह से आगे देखिए, ये जो अपघटक होते हैं, जो अपघटनकर्ता होते हैं, जब ये बाज मर जाएगा तो इसके शरीर को ये कौन खाता है? ये जो अपघटन करता है, सूक्ष्म जीवाणु है, सूक्ष्म जीव हैं, ये इनको खाकर खत्म करते हैं। तो इस तरह से ये पूरी Food Chain चलती रहती है और इसी संबंध को ही, इसी श्रृंखला को ही आहार श्रृंखला अथवा Food Chain अथवा खाद्य श्रृंखला कहा जाता है। तो ये जो एक क्रम बन गया है एक दूसरे को खाने का, तो इसी को Food Chain कहा जाता है। श्रृंखला मीन्स लाइन, चेन, क्रम जो हो गया है।
अब आपको बताते हैं कि एक तालाब या पॉन्ड में किस तरह से खाद्य श्रृंखला या आहार श्रृंखला चलती है।
तो पहला है इसमें जो शैवाल हैं, शैवाल क्या हैं? उत्पादक होते हैं, क्योंकि ये हरे पौधे होते हैं और सूर्य के प्रकाश के द्वारा अपना भोजन बना लेते हैं, इसलिए ये क्या हुए? उत्पादक हो गए। अब इनको खाया जलीय पिस्सू ने, जो जलीय पिस्सू होता है शैवालों को खाता है, तो जो जलीय पिस्सू है वो उपभोक्ता हुआ, और कैसा उपभोक्ता? तो प्रथम श्रेणी का उपभोक्ता हुआ। फिर जलीय पिस्सू को खाया छोटी मछलियों ने, तो छोटी मछलियां भी उपभोक्ता हैं, लेकिन कैसी हैं? द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता हुई। और इसके बाद फिर छोटी मछलियों को खाया बड़ी मछलियों ने, तो बड़ी मछलियां भी उपभोक्ता हैं, लेकिन कैसी उपभोक्ता हुई? ये तृतीय श्रेणी की उपभोक्ता हुई। और फिर बड़ी मछलियों को खाया बगुला, बतख और सारस ने, तो ये हुआ उच्च मांसाहारी, यानी बगुला, बतख और सारस कैसे हुए? उच्च मांसाहारी हुई, जो बड़ी मछलियों को खाती हैं। तो इस प्रकार से एक तालाब के पारिस्थितिक तंत्र में खाद्य श्रृंखला शैवाल वाली जो मैंने बताया चलती है। ऐसे ही तालाब के पारितंत्र का अगर दूसरा उदाहरण देखा जाए तो इसमें हरे जो पौधे होते हैं, हरे पौधों को खाते हैं कीड़े मकोड़े। जो हरे पौधे हैं, उत्पादक हैं, उनको खाते हैं कीड़े मकोड़े। और कीड़े मकोड़े क्या हुए? उपभोक्ता हुए। फिर कीड़ों मकोड़ों को कौन खाता है? मेढक खाता है। तो मेढक क्या हुआ? ये द्वितीय श्रेणी का उपभोक्ता हो गया। इसी तरह से जो मेढक को खाएगा वो तृतीय श्रेणी का उपभोक्ता हो जाएगा। तो इस प्रकार से एक तालाब के पारितंत्र में जो खाद्य श्रृंखला है वो चलती रहती है, Food Chain चलता रहता है।
जानते हैं कि घास स्थलों पर कैसे खाद्य श्रृंखलाएं चलती हैं।
तो देखिए इसमें घास है, घास को खाया कीड़े मकोड़ों ने, जो घास थी कीड़े मकोड़ों ने खाया, कीड़े मकोड़ों को चिड़िया ने खाया, और चिड़िया को किसने खाया? बाज ने खाया। इस तरह से ये खाद्य श्रृंखला चलती है। तो घास हुई उत्पादक, कीड़े मकोड़े हुए प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता, चिड़िया हुई द्वितीय श्रेणी की उपभोक्ता और बाज हुआ जो उच्च श्रेणी का उपभोक्ता या मांसाहारी हो गया। तो इसी तरह से मैंने अभी जैसे बताया था कि घास है, टिड्डे हैं, मेढक है, सर्प है, बाज है, तो घास को टिड्डे ने खाया, टिड्डे को मेढक ने खाया, मेढक को सर्प ने खाया, सर्प को बाज ने खाया, ये भी चलेगा।
अभी भी आप लोगों को खाद्य श्रृंखला या आहार श्रृंखला समझ में ना आई हो तो एक बार और अच्छे से समझा देते हैं।
हरे पौधे सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलकर खाद्य पदार्थों का निर्माण करते हैं। चाहे कोई भी खाद्य श्रृंखला हो, चाहे कोई भी Food Chain हो, उसमें जो हरे पौधे होते हैं वे सूर्य के प्रकाश की जो ऊर्जा होती है उसको रासायनिक ऊर्जा में बदल देते हैं और बदलने के बाद भोजन का निर्माण करते हैं या खाद्य पदार्थों को बनाते हैं और उसे संचित रखते हैं अपने अंदर या उसे कह लीजिए इकट्ठा रखते हैं। इसीलिए इन्हें क्या कहा जाता है? उत्पादक कहते हैं या प्रोड्यूसर कहा जाता है। फिर शाकाहारी जीव इनसे अपना भोजन प्राप्त करते हैं। जो शाकाहारी जीव होते हैं, जो प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता होते हैं, शाकाहारी जीव कहलाते हैं, इसलिए उन्हें प्राथमिक उपभोक्ता कहा जाता है। यानी शाकाहारी जीव उत्पादकों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, इसलिए प्राथमिक उपभोक्ता हुए और इसीलिए इन्हें शाकाहारी भी कहते हैं अथवा कंज्यूमर कहा जाता है अंग्रेजी में। और मांसाहारी जीव अपने भोजन के लिए इन्हीं शाकाहारी अथवा मांसाहारी जीवों पर निर्भर रहते हैं। जो मांसाहारी जीव होते हैं इन्हीं शाकाहारी जीवों पर अथवा कुछ मांसाहारी जीवों पर भी निर्भर रहते हैं, जो द्वितीयक तृतीयक वाले होते हैं, तो उन्हें ही द्वितीयक अथवा तृतीयक श्रेणी के उपभोक्ता कहा जाता है। और पारितंत्र में ही इन उच्च मांसाहारियों को जो खाते हैं, यानी जो जीवाणु होते हैं, जो कवक होते हैं, ये अपघटन करता होते हैं, जीवाणु और कवक अपघटन करता होते हैं, तो ये अपशिष्ट पदार्थों को या मरे हुए जीवों के शरीरों को खाकर उनको खत्म करते हैं, समाप्त करते हैं, तो ये सभी अपघटनकर्ता कहलाते हैं। तो ये सभी क्या करते हैं, उच्च मांसाहारियों को खा करके खाद्य श्रृंखला की चेन को पूरा करते हैं।
चलिए अब खाद्य जाल के बारे में चित्र सहित समझ लेते हैं।
तो एक खाद्य श्रृंखला के जीवधारियों का संबंध दूसरी खाद्य श्रृंखलाओं के जीवधारियों से होता है। इस प्रकार अनेक खाद्य श्रृंखलाओं के पारस्परिक संबंध को खाद्य जाल अथवा food web कहते हैं। यानी जो एक खाद्य श्रृंखला होती है, जो आहार श्रृंखला होती है, उसके जीवधारी जो होते हैं उनका संबंध जो दूसरी खाद्य श्रृंखला होती है उसके जीवधारियों से होता है। और जब इस तरह से अनेक यानी बहुत सारी श्रृंखलाएं आपस में मिल जाती हैं, जुड़ जाती हैं, तो एक जाल सा बन जाता है, उसे ही खाद्य जाल कहा जाता है अथवा food web कहते हैं। चलिए इस परिभाषा को अच्छे से समझा देते हैं। पिछले वीडियो में मैंने खाद्य श्रृंखला अथवा आहार श्रृंखला को समझाया था। ये उसी आहार श्रृंखला अथवा खाद्य श्रृंखला अथवा Food Chain का चित्र है।
इसमें देखिए, हरे पौधों को टिड्डी ने खाया, जो हरे पौधे हैं इनको टिड्डी ने खाया, और टिड्डे को मेढक ने खाया, फिर मेढक को सांप ने खाया, इसके बाद सांप को बाज ने खाया। तो ये एक सीधा सा क्रम चला कि एक के बाद एक को खाता गया। एक लाइन में पोषक स्तर है, यानी एक सीधा क्रम है, इसीलिए ये आहार श्रृंखला अथवा खाद्य श्रृंखला थी। अब ध्यान से देखिए, ये जो टिड्डा है इसे मेढक के अलावा कोई और नहीं खा सकता है क्या? सोचो, तो खा सकता है। टिड्डा को मेढक के अलावा कोई कीट भी खा सकता है अथवा टिड्डा को बाज भी खा सकता है। तो अब टिड्डा को खाने वाले मेढक, बाज और कोई कीट तीन तीन हो गए। ऐसे ही जो मेढक है, मेढक को सांप के अलावा बाज भी खा सकता है, सारस भी खा सकती है।
ऐसे ही हर खाद्य जाल में बहुत से जीव एक दूसरे को खा सकते हैं।
अर्थात कुल मिलाकर कहा जाए तो पारितंत्र में अनेक आहार श्रृंखलाएं होती हैं। जो हमारा पारितंत्र है, जो ecosystem है, उसमें बहुत सी आहार श्रृंखलाएं होती हैं जो कहीं ना कहीं एक दूसरे से जुड़ी रहती हैं। जो आहार श्रृंखलाएं हैं, जो food chain है, वो कहीं ना कहीं एक दूसरे से जुड़ी हुई होती हैं और इन्हीं खाद्य श्रृंखलाओं के आपस में मिलने से एक जाल सा बन जाता है, बहुत सारा जटिल सा जाल बन जाता है, जिसे खाद्य जाल अथवा food web कहा जाता है। तो कोई भी खाद्य श्रृंखला हो या food chain हो, उसमें वैकल्पिक रास्ते बनने से वह खाद्य जाल अथवा food web में बदल जाती है। उदाहरण के रूप में अगर देखा जाए तो हरे पौधों को खाने वाले टिड्डे भी होते हैं, जो हरे पौधे होते हैं इनको खाने वाले टिड्डे भी होते हैं, खरगोश भी हरे पौधों को खाते हैं और चूहे भी खा सकते हैं, और चूहों को सर्प खाते हैं। अब देखिए, सर्प के लिए मेढक और चूहा वैकल्पिक भोजन हुआ, यानी जो सर्प है वो मेढक को भी खा सकता है और चूहे को भी खा सकता है, ये ऑप्शनल है उसके लिए। ऐसे ही बाज के लिए चूहा, सर्प और मेढक तीनों वैकल्पिक भोजन हुए, यानी जो बाज है वो चूहा भी खा सकता है, सर्प को भी खा सकता है और बाज मेढक को भी खा सकता है। तो इस प्रकार से इसे ही वैकल्पिक कहा जाता है, यानी उसके लिए ऑप्शनल है। इस आधार पर पारितंत्र में अनेक आहार श्रृंखलाएं होती हैं जो परस्पर अनेक प्रकार से जुड़कर एक खाद्य जाल सा बना लेती हैं। यानी कई आहार श्रृंखलाएं जब आपस में जुड़ जाती हैं, मिल जाती हैं, तो एक जाल सा बन जाता है, उसी को खाद्य जाल कहा जाता है। अथवा इसी को हम दूसरी तरह से भी कह सकते हैं कि प्रत्येक उपभोक्ता के लिए अपने उपभोग करने के लिए एक से अधिक प्रकार के जीव मिल जाते हैं, या प्रत्येक कंज्यूमर के लिए पोषण करने के लिए या पोषण करने की खातिर एक से ज़्यादा तरह के जंतु मिल जाते हैं। इस प्रकार से बने आहार श्रृंखलाओं के जाल को ही खाद्य जाल अथवा food web कहते हैं। तो इस प्रकार से अनेक खाद्य श्रृंखलाएं अथवा अनेक Food Chain आपस में मिलकर एक जटिल सा जाल बना लेती हैं, जिसे खाद्य जाल कहा जाता है। तो आप लोगों को ऐसे ही एक जटिल खाद्य जाल अथवा food web का चित्र दिखाता हूँ। ये देखिए, ये एक जटिल खाद्य जाल का चित्र है। इस खाद्य जाल में पहले इस तरफ से देखते हैं, ये हरे पेड़ पौधे हैं जो उत्पादक होते हैं और अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण क्रिया के द्वारा बना लेते हैं, इसीलिए उत्पादक कहलाते हैं। तो इनको खाया हिरन, बकरी, खरगोश और चूहों ने, यानी हिरन, बकरी, खरगोश और चूहे प्राथमिक उपभोक्ता हुए, प्राइमरी कंज्यूमर्स हुए, अथवा इन्हीं को शाकाहारी भी कहा जाता है। शाकाहारी क्यों? क्योंकि ये हरे पेड़ पौधों को खाते हैं, तो ऐसे जंतु जो हरे पेड़ पौधों को खाते हैं शाकाहारी भी कहलाते हैं और प्राथमिक उपभोक्ता भी होते हैं। अब हिरन को शेर खा गया जो कि उच्च श्रेणी का उपभोक्ता था, बकरी को सियार ने खाया और सियार को शेर खा गया। ऐसे ही खरगोश को लोमड़ी ने खाया और लोमड़ी को मोर खाता है। ऐसे ही मोर को शेर और इसी तरह से चूहा को बिल्ली खाती है और चूहा को उल्लू भी खाता है। तो देखिए, शेर, हिरन, बकरी, खरगोश, लोमड़ी, मोर आदि सबको खा जाता है। यानी शेर के लिए जो ऑप्शनल है, जो वैकल्पिक भोजन है, वो कौन-कौन हुए? हिरन, बकरी, खरगोश, लोमड़ी आदि ये जो हैं ये शेर के लिए वैकल्पिक भोजन हुए, ऑप्शनल हुए। इसी तरह से यदि दूसरी तरफ से देखा जाए तो पेड़ पौधों को कोई कीड़े मकोड़े खाते हैं, जो पेड़ पौधे होते हैं कीड़े मकोड़े भी उनको खाते हैं। फिर कीड़े मकोड़ों को चिड़िया ने खाया, जो कीड़े मकोड़े थे उनको क्या किया, चिड़िया ने खाया, और चिड़िया को सांप ने खाया और सांप को बाज ने खाया। फिर यहाँ से देखिए, यहाँ है टिड्डा, और टिड्डे ने पेड़ पौधों को खाया। फिर टिड्डे को भी चिड़िया खाती है और टिड्डे को मेढक भी खाता है और मेढक को सांप भी खाता है और सारस भी खा लेती है। सारस को शेर खा जाता है और सारस मछली भी खाती है। तो देखिए, सांप के लिए यहाँ पर वैकल्पिक भोजन हुआ चिड़िया और मेढक, यानी सांप चिड़िया को भी खा लेता है और मेढक को भी खा लेता है। और इस तरफ भी शेर ने अपना कब्जा जमा रखा है। तो कुल मिलाकर किसी भी खाद्य श्रृंखला में वैकल्पिक रास्ते बनने से वह खाद्य जाल में बदल जाता है। यानी कोई भी खाद्य श्रृंखला हो, कोई भी Food Chain हो, उसमें अगर वैकल्पिक रास्ते बन जाते हैं तो वह खाद्य जाल में बदल जाता है। कुल मिलाकर देखा जाए तो जब अनेक खाद्य श्रृंखलाएं परस्पर कहीं ना कहीं जुड़ जाती हैं तो उसे ही खाद्य जाल कहते हैं।